Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Genius Doctor Black Belly Miss. Chapter 261 to 270। युन कबीले के सार्वभौम और बुजुर्गों को वह सब कुछ दिखा सके जो उन्होंने अपने पूरे जीवन में सीखा है। कुछ ने मेडिकल क्लासिक्स से पाठ किया, कुछ ने मानव शरीर के चित्रों पर विभिन्न एक्यूप्रेशर बिंदुओं को इंगित किया जो वे साथ लाए थे, और कुछ ने अमृत प्रस्तुत किया कि उन्होंने खुद को मनगढ़ंत बताया था। हर तरह की प्रस्तुतियां थी, कई अलग अलग तरीकों से की गई। देखते ही देखते यह मछली बाजार जैसा हो गया। अदिति ने शुरू से ही प्रतिक्रिया देने की जल्दबाजी नहीं की थी और युवाओं ने अंतिम मूल्यांकन को एक सर्कस में बदल दिया और केवल चुपचाप देखा क्योंकि उन्होंने खुद को सर्वश्रेष्ठ प्रकाश में प्रस्तुत करने की पूरी कोशिश की। किन यू और अन्य लोगों की भौहें तन गई और जैसे जैसे स्थिति अधिक से अधिक उपद्रवी होती गई, उनके चेहरों पर झुर्रियां गहरी और गहरी होती गई। क्या हंगामा है! मुझे फिर कभी इस तरह की बातों में शामिल मत करना। यदि कोई तेरी दृष्टि में पड़े तो उसे अब के साय लौटा ले आना और बाकी को पर्वत पर से उतार देना। किन यू बचकाने व्यवहार और उनमें प्रतिभाओं की कमी को और नहीं देख सकता था और आवेश में आ गया। किन यू आमतौर पर हर महीने की पंद्रहवीं तारीख को मासिक भर्ती से अनुपस्थित रहता था और केवल देखने के लिए कभी कभार ही आता था, और हर बार जब वह आया वह हमेशा की तरह आज की तरह तूफानी निकला था। यू के चले जाने पर म्यू चेन ने ठंडी आंखों से देखा, उसके मुंह के कोनों पर एक उपहास किया। किन यू हमेशा की तरह कूटनीतिक थे। आवेदकों में से अच्छे लोगों को किन यू द्वारा पहाड़ में प्रवेश करने से पहले ही देख लिया गया था और गुप्त रूप से किंग युन कबीले के भीतर लाया गया था। उन्हें इन बचे हुए आवेदकों में कोई दिलचस्पी नहीं थी और वह अपनी नई भर्तियों को देखने और उनका आकलन करने के लिए वापस भाग रहे थे। उन्होंने आज यहाँ जो शो रखा वह बड़ों की भलाई के लिए था। म्यू चेन ने अपनी आंखें वापस सामने की ओर घुमाई और आवेदकों को न तो दया और न ही करुणा से देखा। यह उनकी गलती नहीं थी कि युवा उनके उत्साह और उत्साह से अंधे हो गए थे, लेकिन यह उनकी गलती थी कि वे इससे अंधे हो गए और बुद्धि की कमी दिखाते हुए अपने दिमाग का इस्तेमाल नहीं किया। ये युवा केवल दिखावा करने के लिए उत्सुक हैं, बिना यह जाने कि किंग युन कबीला क्या खोज रहा था। जैसे ही म्यू चेन की रुचि कम हो रही थी, उसने कुछ दिलचस्प देखा। भीड़ के बीच में एक नन्ही सी दुबली सी आकृति खड़ी थी, अपने आसपास के सभी लोगों को ठंडी निगाहों से देख रही थी, मानो उसे इस भीड़ से कोई लेना देना नहीं था। उन आंखों से निकली ठिठुरन इतनी कम उम्र के किसी पर शोभा नहीं देती थी। बिना किसी स्पष्ट कारण के म्यू चेन ने पाया कि उसकी दिलचस्पी में दम है। शायद यह ठंडा व्यक्तित्व था या यह आंखें हो सकती हैं, लेकिन उन सभी ने मुचेन को सिर्फ यह महसूस कराया कि वह दुबली पतली जवानी दूसरों से अलग थी। मानो युवक ने उसकी टकटकी महसूस की हो। युवक ने अपना सिर उठाया और म्यू चेन को सीधे उसकी आंखों में देखा और म्यू चेन की दिशा में भीड़ से बाहर निकल गया। मुचेन ने दुबले पतले युवक को दूर से आते हुए देखा, लेकिन उसने कोई और कदम नहीं उठाया। युन कबीले के कई शिष्यों ने अदिति को भीड़ से बाहर निकलते देखा और बड़ों के करीब जाना जारी रखा। वे तुरंत आगे बढ़े और युवकों को और करीब आने से रोकने के लिए आगे बढ़े।
मूल्यांकन समाप्त नहीं हुआ है और आपको किंग युन कबीले के भीतर स्वतंत्र रूप से आने जाने की अनुमति नहीं है। एक लड़के ने अपनी शुरुआती बिस्वा दशा में भौहें चढ़ाई और खूबसूरत अदिति को देखा। यह युवक बड़ों के पास जाने का साहस कर रहा था। ऐसा पहले भी कई बार हुआ था, लेकिन आमतौर पर इसे सुलझा लिया जाता था जब किंग युन कबीले के शिष्यों ने चेतावनी का एक शब्द दिया था और अपराधी हमेशा पीछे हट जाता था। लेकिन अदिति का पीछे हटने का कोई इरादा नहीं था। जब उसे रोका गया तो वह जमीन पर खड़ी रही और सिर उठाया। मुझे क्षमा करें, हम तुरंत अपनी छुट्टी ले लेंगे। कियाओ चू, जो अदिति के पीछे पीछे आया था, उसने किंग युन कबीले के शिष्यों के धीरे धीरे काले होते चेहरों को देखा और अदिति के पास खड़े होने के लिए आगे बढ़ा, उसे पीछे खींचने की कोशिश कर रहा था जबकि वह राजी था। अदिति बिना हिलेडुले खड़ी रही, जड़ से जमी रही। इससे पहले कियाओ चू प्रतिक्रिया कर पाता, अदिति ने अपना हाथ बढ़ाया और किंग युन कबीले के शिष्य की कलाई पकड़ ली। अगले ही पल शिष्य जोर से जमीन पर पटक दिया। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? क्या आप जीने से थक गए हैं? किंग युन कबीला इस तरह की दंड से मुक्ति को बर्दाश्त नहीं करेगा। क्या दुस्साहस! स्वीकृत होने से पहले ही अपने शिष्यों पर हाथ रखना। नारेबाजी से लोगों में हड़कंप मच गया। वे अपनी सर्वश्रेष्ठ प्रतिभाओं को प्रदर्शित करने पर ध्यान केंद्रित कर रहे थे जब चीखों ने उन्हें चौंका दिया, क्योंकि वे उस दृश्य को घूर रहे थे जहां से चीखें आई थी। जब उन्होंने देखा कि क्या हुआ था तो वे सभी अवाक रह गए। क्या वह बव्वा मारने के लिए कह रहा था? उसने किंग युन कबीले के एक शिष्य पर प्रहार करने का साहस किया। क्या वह क्विंग युन कबीले में प्रवेश करना भी चाहता था? कुछ चौंक गए, कुछ खिलखिलाकर मुस्कुरा रहे थे। किंग युन कबीले में शामिल होने के लिए हर कोई एक स्थान के लिए प्रतिस्पर्धा कर रहा था और हर प्रतियोगी जो बाहर हो गया, इसका मतलब बाकी के लिए एक उच्च मौका था। उन सभी ने सोचा, अदिति ने अभी अभी अपना अवसर खो दिया है। कियाओचू अपनी जगह पर जम गया था और उसके चेहरे से पसीना बहने लगा। यह बच्चा आमतौर पर इतना शांत रहता था और बिना किसी चेतावनी के उसने अचानक उन दोनों को इतनी बड़ी मुसीबत में डाल दिया था। अच्छाई के लिए उनका अभी भी मूल्यांकन किया जा रहा था और अदिति ने अचानक बड़ों के ठीक सामने किंग युन कबीले के एक शिष्य पर प्रहार करने का फैसला किया। उन्हें निश्चित रूप से अगले पहाड़ से फेंक दिया जाएगा। मैं बहुत मर चुका हूँ, भाई हुआ तो मुझे मारने वाला है। अदिति के पास खड़े होते ही कियाओ चू फूट फूट कर रोया। यह महसूस करते हुए कि अदिति ने अभी अभी एक सींग के घोंसले को हिलाया था, कियाओ चू ने फिर भी किंग युन कबीले के शिष्यों का सामना करने के लिए खुद को तैयार किया। यहाँ तक कि अगर उन दोनों को बाहर फेंक दिया जाए तो उसे किंग युन कबीले को अपने बगल में इस जीनियस पर हाथ रखने की अनुमति नहीं देनी चाहिए। अपने दुबले हाथ पैरों को देखकर अदिति की पिटाई नहीं हो रही होगी। अगर जीनियस के साथ कुछ भी अनहोनी होती है तो भाई हुआ उसे पीटने वाले अकेले नहीं होंगे। न केवल युवाओं की आंखें इस दृश्य पर आकर्षित हुई, बल्कि बड़ों ने भी अदिति की ओर देखा। लंबी सफेद दाढ़ी वाले बुजुर्ग ने झुंझलाहट से कहा, आजकल के बच्चों में नियमों और विनियमों का कोई सम्मान नहीं है। महाराजा गलत नहीं था, यह एक सर्कस है। मुचेन ने अदिति को गहरी नजरों से देखा, लेकिन कुछ नहीं कहा। किसी ने गौर नहीं किया था कि कब खामोश के कांगजू मुड़ा था देखने के लिए कि ऐसा क्या हंगामा मचाया था। उसकी आंखें एक पल को चमकी थी, लेकिन उतनी ही जल्दी दब गई थी।
जैसे ही शिष्य अपनी चाल चलने वाला था, अदिति ने अचानक कहा, आत्मा स्तर नारंगी, तीसरा चरण, ऊपरी शरीर की नसें और धमनियों में जमाव, शरीर का निचला हिस्सा खोखला, ठंडी धमनी संकुचित। अदिति को घूरते हुए उसका मुंह विस्मय से खुला रह गया। अदिति ने पहले जिन बातों का उल्लेख किया था वे प्रमुख धमनियां थीं जो आध्यात्मिक शक्तियों के विकास के लिए महत्वपूर्ण थी। किंग यून कबीले के एक शिष्य के रूप में वह स्वाभाविक रूप से अपने शरीर के भीतर अपनी नसों और धमनियों की स्थिति से वाकिफ थे। किंग यून कबीले में 20 से अधिक वर्षों की उम्र में एक नारंगी स्तर की आत्मा उल्लेखनीय नहीं थी और उन्होंने चिकित्सा में कुशल बनने या उच्च आध्यात्मिक शक्तियों को प्राप्त करने के लिए हमेशा सख्ती से पीछा किया था, लेकिन उनके शिक्षक द्वारा उनके शरीर की नसों और धमनियों का एक विस्तृत निदान किया गया था, उसे वही बताया जो अदिति ने अभी कहा था। कैसे? तुम्हें कैसे पता चला? शिष्य ने पूछा, उसका चेहरा पीला पड़ गया है। अदिति ने उस आदमी की कलाई से अपना हाथ हटा लिया और धीरे से रूमाल से अपनी उंगलियों के पोरों को पोंछा, इससे पहले कि उसने धीरे से कहा, फ्लेम टेल फ्लावर्स के साथ आप ऊपरी शरीर की भीड़ से छुटकारा पाने के लिए मिडसेक्शन का इलाज कर सकते हैं। नम लग पौधे की पत्तियों को सोखने के लिए उपयोग करें, निचले शरीर को साफ करने के लिए स्नान में। और अदिति बिना रुके आगे बढ़ती गई क्योंकि उसने हर उस स्थिति के लिए समाधान और उपचार बताए जिससे उस आदमी की नसें और धमनियां प्रभावित हुई थी। जब वह समाप्त हो गई तो वह एक कदम पीछे हट गई और स्तब्ध शिष्य की ओर देखने लगी। अगर उसकी लंबी कहानी उसके पीछे चल रहे युवकों के कानों में पड़ी होती तो शायद उनके लिए इसका कोई मतलब नहीं होता, लेकिन क्विंग यून कबीले के बुजुर्ग चिकित्सा में पारंगत थे और उन्हें केवल उन शब्दों को सुनने की जरूरत थी और वे उन शब्दों के महत्व को पूरी तरह से समझते थे। बुजुर्गों के सभी चेहरों से अधीरता और झुंझलाहट के भाव गायब हो गए। उनमें से सबसे बुजुर्ग बुजुर्ग के चेहरे पर भी अदिति की बातें सुनकर आश्चर्य के भाव दिखाई दिए। चिकित्सा के अध्ययन में विभिन्न क्षेत्रों में नसों और धमनियों का पोषण और विकास सबसे जटिल था। अकेले मानव शरीर के भीतर आपस में जुड़ी नसों और धमनियों की भीड़ की जटिल बुनाई किसी को भी सिरदर्द देने के लिए पर्याप्त थी। कहने की जरूरत नहीं है कि किसी समस्या का खुलासा होने पर आवश्यक सुधार और उपचार के लिए आवश्यक अध्ययन और ज्ञान। अनगिनत शिराओं और धमनियों के साथ आपस में बहुत गुंथे हुए और यहाँ तक कि जब केवल एक छोटे से खंड को प्रवृत्त किया गया था तो सतह की समस्याएं पूरे अस्तित्व को प्रभावित कर सकती थी। यहाँ तक कि अगर विशिष्ट उपचार की पहचान की जानी थी तो कई लोग यह सुनिश्चित नहीं कर सके कि उपचार से अन्य आसपास की नसों और धमनियों को कोई नुकसान नहीं हो सकता है। इसलिए जब किसी व्यक्ति की नसों और धमनियों में समस्याएं होती हैं तो इसका इलाज करना और सुधारना सबसे कठिन था, क्योंकि उपचार केवल प्रभावित हिस्से के अधीन नहीं था, बल्कि एक ऐसा उपचार था जिसमें पूरे शरीर को शामिल किया गया था। उस दुबले युवा ने न केवल इतने कम समय में शिष्य की स्थिति का निदान करने में कामयाबी हासिल की, बल्कि विभिन्न प्रकार के आघातों को लक्षित करने वाले उपचारों की एक श्रृंखला शुरू करने में भी कामयाब रहे।
वास्तव में उन्हें जो झटका लगा वह यह था कि संबंधित आघातों के लिए सुझाए गए व्यक्तिगत उपचार सरल और स्वतंत्र लग रहे थे, लेकिन अगर सभी उपचार सामूहिक रूप से किए जाएं तो परिणाम आश्चर्यजनक होगा। जहां यह ऊपरी शरीर के दर्द से राहत देता है, वहीं यह निचले शरीर को भी साफ कर देता है। जबकि यह निचले शरीर का पोषण करता है, यह ऊपरी शरीर को इसकी कमियों के विरुद्ध पोषण देता है। अदिति द्वारा प्रस्तावित उपचार बारीकी से जुड़े हुए थे। यदि आप अलग-अलग उपचारों को देखेंगे तो यह प्रभावशाली नहीं लगेगा, लेकिन अगर आप उन्हें समग्र रूप से देखें तो उपचारों की श्रृंखला एक चक्र को पूरा करती है और पूरा करती है, और बुजुर्ग इससे होने वाले किसी भी दुष्प्रभाव को देखने में सक्षम नहीं थे। यह जवानी कितनी पुरानी थी और वह मानव शरीर की नसों और धमनियों के पोषण और सुधार की पेचीदगियों के बारे में इतना समझता था। एल्डर म्यू, क्या छोटे युवाओं ने सही और सच कहा था? शिराओं और धमनियों के बारे में अन्य बुजुर्गों की समझ म्यू चेन की समझ से कम थी और अदिति ने जो कहा था उसे सत्यापित करने के लिए उन्हें म्यू चेन से जांच करनी पड़ी। उस समय म्यू चेन को अन्य बुजुर्गों के प्रश्नों में जरा भी दिलचस्पी नहीं थी। जिस क्षण उस दुबले युवक ने वे शब्द कहे थे, उसकी आंखें स्थिर हो चुकी थी और अदिति से विदा नहीं हुई थी। उन्होंने एक दशक से अधिक समय तक नसों और धमनियों के अध्ययन और शोध में खुद को पूरी तरह से डुबो दिया था। वह छोटी उम्र से ही बेहद प्रतिभाशाली थे और उन्होंने जो भी कड़ी मेहनत की थी, उसने उन्हें पूरे किंग यून कबीले में नसों और धमनियों की समझ और ज्ञान में किसी से भी आगे निकलने में सक्षम बनाया था। इसलिए वहां उनसे बेहतर कोई नहीं जानता था कि अदिति द्वारा प्रस्तावित उपचारों की श्रृंखला कितनी परिपूर्ण थी। यहाँ तक कि उसके लिए भी वह ऐसा कुछ करने में सक्षम नहीं हो सकता है। वह युवा वहां, मैं उसे चाहता हूँ, उनका अन्य बड़ों को विस्तार से समझाने का कोई इरादा नहीं था। आमतौर पर शांत और स्थिर म्यू चेन ने अचानक घोषणा की थी कि वह अदिति को क्लाउड ट्रेडिंग पीक के भीतर सूचीबद्ध करना चाहते हैं और अपने विंग के तहत ले जाना चाहते हैं। साथ अन्य बुजुर्गों को अब तक समझ लेना चाहिए ना। उस युवक ने जो कहा वह सच होना चाहिए। या म्यू चेन किसी आवेदक पर दावा करने के लिए असामान्य रूप से कार्य नहीं करेगा। यह ज्ञात होना चाहिए कि म्यू चेन ने पिछले महीनों में शायद ही कभी किसी आवेदक को क्लाउड ट्रेडिंग पीक में शिष्यों के रूप में स्वीकार किया था। एक वर्ष में उसने जितने नए शिष्यों को स्वीकार किया, उन्हें केवल एक हाथ से गिना जा सकता था। यह देखकर कि म्यू चेन ने एक असली खजाना उठाया था, अन्य बुजुर्गों की आंखें हरी हो रही थी। अन्य युवाओं के अन्य बचकाने और और दयनीय प्रयासों की तुलना में अदिति शांत और चिकित्सा में दृढ़ उपहार ने उन्हें बहुत बुरा महसूस कराया और वे सभी उसे मू चेन से छीनने की तरह महसूस कर रहे थे। ऐसा दुर्लभ रत्न जो इस बार प्रकट हुआ और मू चेन उस पर उसी तरह दावा करने के लिए स्वार्थी हो रहा था। अन्य बुजुर्ग ईर्ष्या से हरे थे, लेकिन उन्होंने एक शब्द भी अधिक नहीं कहा। युवाओं को नसों और धमनियों के अपने ज्ञान में उपहार दिया गया था और वैसे भी यह उनकी विशेषज्ञता के क्षेत्रों से अलग था। म्यू चेन उसका मार्गदर्शन करने के लिए बेहतर स्थिति में होंगे। अन्य युवा अभी भी स्थिति के विस्फोटक होने की प्रतीक्षा कर रहे थे जब उन्होंने सबसे छोटी बुजुर्ग को अदिति की ओर चलते देखा और जब वे अदिति को पहाड़ से बाहर फेंके जाने का इंतजार कर रहे थे तो उनकी मुस्कान फैल गई। म्यू चेन ऊपर चला गया और अदिति के सामने खड़ा हो गया। असामान्य रूप से शांत युवा को घूरते हुए उसकी कठोर अभिव्यक्ति मुस्कान में बदल गई। आपका क्या नाम है?
अदिति अदिति ने जवाब दिया। जो युवा निष्कासन की आशंका जता रहे थे, उन्हें अचानक लगा कि स्थिति अजीब लग रही है, क्योंकि किंग यून कबीले के बुजुर्ग काफी नरम स्वभाव के थे। क्या उसे अब तक अदिति को बाहर नहीं फेंक देना चाहिए था? क्या आप क्लाउड ट्रेडिंग पीक पर आने के इच्छुक होंगे? म्यू चेन ने धीरे से पूछा। अदिति हैरान थी, लेकिन उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं दिखा। म्यू चेन के शब्दों ने आवेदकों के बीच हलचल पैदा कर दी क्योंकि उन्हें उम्मीद थी कि अदिति को उसके कार्यों के लिए बाहर निकाल दिया जाएगा, लेकिन जो हो रहा था उसे देखकर वे केवल अदिति को सदमे में देख सकते थे। यह ऐसा कैसे हो गया? युन कबीले की पवित्रता को चुनौती दी और ठेस पहुंचाई, उसे नीचे उतारना चाहिए था, लेकिन इसके बजाय उन्हें क्लाउड ट्रेडिंग पीक के एल्डर का हित अर्जित किया गया था। युन कबीले का पूर्ण शिष्य बन जाता। किसने सोचा होगा कि लेडी लक ऐसे साधारण छोटे कद के युवक पर अपनी मुस्कान बिखेर देगी। अदिति के सहमत होने के लिए बस इतना ही चाहिए था और वह किंग युन कबीले की शिष्या बन जाएगी, किंग you कबीले के आंतरिक घर की एक सच्ची और ईमानदार शिष्या। यह सौभाग्य की बात थी कि उनमें से बहुत से केवल सपने देख सकते थे और अन्य युवाओं ने एक गहरी ईर्ष्या को आश्रय दिया क्योंकि उन्होंने गुस्से में अपने जबड़े भींच लिए थे। अदिति का उत्तर सुनने की प्रतीक्षा में अचानक एक और आवाज सुनाई दी। रुको एल्डर म्यू, एक तेज और भयावह आवाज अचानक बोली और इसे सभी उपस्थित लोगों ने स्पष्ट रूप से सुना। के कांग म्यू चेन की ओर चलते हुए जू निराशा में डूबा हुआ लग रहा था, उसका घिनौना चेहरा अपठनीय था। के के साथ उनकी नाराजगी कांग जू दिखाई दे रहा है। क्या बात है एल्डर के? के कांग जू ने अपने पैरों को दूर तक घसीटा, उसकी झुकी हुई पीठ उसे और अधिक भयावह बना रही थी। उसके बागे के घेरे में पुरानी कांस्य की घंटियां जुड़ी हुई थी और वे के, के हर कदम के साथ झंझना रही थी। कांग जू लिया। वहां वे दो लड़के, मैं उन्हें चाहता हूँ। के कांग जू ने अपना हाथ उठाया और एक झुर्रीदार बोनी उंगली ने अदिति और स्तब्ध कियाओचू की ओर इशारा किया जो उसके पास खड़ा था। मु चेन का दिल उस पल डूब गया। एल्डर के, इसका क्या अर्थ है? मैंने पहले ही घोषित कर दिया था कि क्लाउड ट्रेडिंग पीक उसे एक शिष्य के रूप में स्वीकार करेगा। अगर एल्डर के को और शिष्यों की आवश्यकता है तो कहीं और देखें। कि कांगजू ने उपहास किया, क्या इसका मतलब है कि एल्डर म्यू मेरे लिए चीजों को कठिन बना रहा है? मेरे पास आज ये दो लड़के होंगे। अगर एल्डर म्यू को इससे कोई आपत्ति है तो आप इसे सॉवरेन के पास ले जा सकते हैं। यदि सार्वभौम तुम्हारी बात मान ले तो मैं बालक अदिति को तुम्हारे हवाले कर दूंगा। यदि वह असहमत है तो बेहतर होगा कि एल्डर म्यू चुप रहे। के को गुस्से से घूरते हुए अपनी मुट्ठी बंद कर ली, अपनी आस्तीन के भीतर छिपा लिया कांगजू। हर कोई जानता था कि किन यू के साथ उसके बहुत बुरे संबंध थे और क्लाउड ट्रेडिंग पीक को हमेशा सबसे कम संसाधन मिले थे। इसके विपरीत के कांगजू को सबसे अच्छा समर्थन मिला और किन यू के साथ सबसे दोस्ताना संबंध थे। अगर वह किन यू से पूछने जाता तो किन यू उसके पक्ष में कभी नहीं खड़ा होता और निश्चित रूप से उसे अस्वीकार कर देता। यह लड़का जाहिर तौर पर अपहरण कर रहा था।
दोनों बड़ों ने सबके सामने बहस करना शुरू कर दिया और इससे अन्य युवक जो अदिति से बहुत ईर्ष्या करते थे, उससे और भी अधिक नफरत करने लगे। उस लड़के के बारे में इतना अच्छा क्या था कि वह किंग युन कबीले के दो बुजुर्गों को बहस करने और उससे लड़ने में सक्षम बना पाया। अदिति से युवकों को जलन होती थी, वह सभी को पता नहीं थी, उसे रत्ती भर भी आनंद का अनुभव नहीं हुआ। वह के पर थोड़ा भड़क गई कांग जू जो अचानक ही अंदर आ गई थी। उसे उम्मीद नहीं थी कि के कांग म्यू चेन से छीनने के लिए जू आगे बढ़ेगा। के कांग जू ने मु चेन की ओर स्नेहपूर्वक देखा और अदिति की ओर देखा। उन्हें अदिति के चेहरे पर कोई खुशी नहीं दिख रही थी, लेकिन अस्वीकृति में एक भौहें दिखाई दे रही थी। बच्चे, हिडन क्लाउड पीक में स्वीकार किया जाना आपके लिए सम्मान की बात है। यदि आप मुझे अस्वीकार करना चाहते हैं तो आप अभी क्लाउडी पीक से नरक से बाहर निकल सकते हैं। स्नैचिंग से लेकर धमकियों तक के कांगजू के तरीके अपमानजनक रूप से दबंग थे और म्यू चेन का चेहरा गुस्से से काला पड़ गया था। अन्य बुजुर्ग के से सहमत नहीं हो सकते हैं कांगजू के तौर तरीके, लेकिन उन सबने चुप्पी साध ली। हालांकि किन यू ने बड़ों के साथ समान व्यवहार करने के लिए खुद को चित्रित करने की कोशिश की, लेकिन वे सभी जानते थे कि वह कितना पसंद करते थे कि कांगजू। उल्लेख नहीं है कि के कांगजू मु चेन की नाक के नीचे से एक इष्ट शिष्य को छीन रहा था, भले ही के कांगजू को अब अदिति नामक बालक को अपंग करना था कि कांग किंग युन कबीले द्वारा जू को सताया नहीं जाएगा। अदिति ने अपनी आंखें सिकोड़ ली और भयानक के को देखा कांगजू, उसकी सर्द आंखें ठंड से चमक उठीं। अचानक उसे अपनी आस्तीन पर हल्का सा खिंचाव महसूस हुआ, जैसे कि कियाओ चू ने उसके कान में फुसफुसाया, अदिति, कुछ भी हड़बड़ाहट में मत करो। तुम बस किंग युन कबीले में प्रवेश करना चाहते थे और क्लाउड ट्रेडिंग पीक या हिडन क्लाउड पीक के माध्यम से प्रवेश करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है ना? कियाओ चू की आवाज ने उसकी चिंता को प्रकट कर दिया। वह जानता था कि अदिति के चिकित्सा कौशल में कौशल के साथ ऐसा कुछ भी नहीं था जिसे किंग युन कबीला उसे सिखा सके। किंग युन कबीले में शामिल होने और के को अस्वीकार करने के बजाय उसके इरादे के पीछे एक गुप्त मकसद होना चाहिए। कांग जू और बाहर फेंका जा रहा है, क्यों ना अभी उसकी मर्जी के साथ चले। अदिति ने अपनी आंखें बंद कर ली और अपने जानलेवा इरादे पर काबू पा लिया। मैं सहमत हूँ, उसने ठंडेपन से शब्दों को उगल दिया। और के कांग जू एक भयानक मुस्कान में टूट गया। बच्चे, तुम्हें जल्द ही पता चलेगा कि तुमने आज सही चुनाव किया था। के कांग जू गुस्से से भरी मुचेन को नजरअंदाज करते हुए जोर से हंसने लगा और जाने के लिए मुड़ा। अदिति ने के को देखा कांग जू का वापस जाना और उसकी आंखों में ठंडक भर गई। उसे जल्द ही पता चल जाएगा कि उसने अभी अभी कितनी घातक गलती की है। न्यू चेन ने एक गहरी सांस ली और जबरन अंदर की आग को दबा दिया। उसने अपने चेहरे को शांत बनाए रखने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसके मुंह की जकड़न ने उसके भीतर के गुस्से को प्रकट कर दिया। यदि आप अभी भी पाते हैं कि भविष्य में इसकी आवश्यकता है, तो आप मुझे क्लाउड ट्रेडिंग पीक में देख सकते हैं। आपको मेरा निमंत्रण अभी भी कायम रहेगा, न्यू चेन ने अदिति से धीरे से कहा। कि के पर कैसा अत्याचार हो रहा है, कांग जू ने प्रतिबद्ध किया था, लेकिन उनकी आंखों के सामने युवा एक बेहद प्रतिभाशाली व्यक्ति था और वह नहीं चाहता था कि के के हाथों युवावस्था को बर्बाद किया जाए। कांग जू वह अत्यधिक प्रतिभाशाली बच्चे को जीवित रहने के अवसर के लिए, चाहे वह कितना भी छोटा क्यों न हो, जरा सा भी मौका नहीं जाने देगा।
धन्यवाद, अदिति ने मुचेन की तरफ देखा और आभारी थी। अदिति म्यू चेन की ईमानदारी को महसूस कर सकती थी। मु चेन ने बेप्सी से सिर हिलाया। के साथ कांगजू के हस्तक्षेप से म्यू चेन ने किसी भी नए शिष्य को स्वीकार करने की इच्छा खो दी थी। सबसे अच्छे उम्मीदवारों को पहले ही ले लिया गया था और बाकी उनके नोटिस में थे। म्यू चेन को नहीं पता था आज की गई उसकी दुर्लभ पेशकश वह होगी जिसने उसका जीवन बदल दिया। दो बुजुर्गों के जाने से बाकी युवक बौखला रहे थे, लेकिन बचे हुए स्थानों के लिए लड़ने के लिए उन्होंने अपना सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने की पूरी कोशिश की। कियाओ चू और अदिति के लिए जिन्हें हिडन क्लाउड पीक में प्रवेश करने के लिए चुना गया था, वे चुपचाप पीछे हट गए और अन्य घबराए हुए युवाओं के विपरीत पक्ष में खड़े हो गए। मुझे पता है कि आप क्लाउड ट्रेडिंग पीक पर जाना चाहते थे, लेकिन हमारे पास कोई विकल्प नहीं बचा था। हालांकि निश्चिंत रहें, मेरे साथ होने के कारण हिडन क्लाउड पीक का वह भयानक राक्षस भी आपको छूने में सक्षम नहीं होगा। कियाओ चू ने अदिति को आश्वस्त करने के लिए कहा। अदिति ने कोई जवाब नहीं दिया, जैसी बातें थी उसे सच मान लिया था। के कांगजू, वह उसे देखने देगी कि उनमें से बड़ा शैतान कौन है। खेल अभी शुरू हुआ था, कोई जल्दी नहीं थी। जैसा कि अपेक्षित था, सैकड़ों उम्मीदवारों में से उनमें से केवल दस से थोड़ा अधिक बुजुर्गों द्वारा आंतरिक सदन में प्रवेश करने के लिए चुना गया था और सौ से कम को बाहरी सदन में भर्ती कराया गया था। बाकी जो बहुमत बनाते थे उन्हें पैकअप करने और पहाड़ छोड़ने के लिए कहा गया था। कई युवाओं के आंसुओं के साथ दिन समाप्त हुआ और कई किंग युन कबीले के शिष्यों ने चयनित उम्मीदवारों को विभिन्न चोटियों तक पहुंचाया। अदिति को कियाओ चू के साथ रखा गया था और उनका नेतृत्व करने वाला शिष्य वह था जो अदिति के साथ लगभग लड़ चुका था, लेकिन अब शिष्य ने उनके साथ अपने पिछले अहंकार का व्यवहार नहीं किया। यह हो सकता है कि अदिति ने अपनी स्थिति का पूर्व निदान किया हो जो सटीक सटीकता के साथ दिया गया था, लेकिन शिष्य ने उनके साथ अत्यंत शिष्टाचार के साथ व्यवहार किया। हिडन क्लाउड पीक बहुत बुरा नहीं है और उनके पास करने के लिए बहुत कुछ नहीं है। यह आप लोगों के लिए बहुत थकाने वाला नहीं होना चाहिए। शिष्य इधर उधर भागा और फिर रुका। उसने चारों ओर देखने के लिए अपना सिर घुमाया। जब उसे यकीन हो गया कि आसपास कोई नहीं है तो वह उनकी ओर मुड़ा और फुसफुसाया, यह याद रखना, जब आप हिडन क्लाउड पीक पर पहुंचे तो एल्डर के, के खिलाफ न जाएं। अदिति ने किंग युन कबीले के शिष्य की ओर देखा। उसने बाई से सुना था युन जियान को हिडन क्लाउड पीक के अशुभ खतरों के बारे में बताया, लेकिन उसने किंग युन कबीले के एक शिष्य से सुविचारित चेतावनी सुनने की उम्मीद नहीं की थी। अदिति की दृष्टि उस पर देखकर शिष्य होश में लौट गया। हमारे विवाद ने इसके बजाय हमें एक साथ ला दिया था और हमें साथी शिष्य बना दिया था। अगर मैंने आपको पहले नाराज किया होता तो मुझे उम्मीद है कि मेरे कनिष्ठ साथी शिष्य मुझे माफ कर देंगे। शिष्य चला गया। मेरा सीनियर किस चोटी से है? अदिति ने अचानक पूछा। मुझे? मैं क्लाउड ट्रेडिंग पीक से हूँ, लेकिन एल्डर म्यू का प्रत्यक्ष शिष्य नहीं हूँ। मुझे वहाँ केवल छोटे मोटे काम और छोटे मोटे काम सौंपे जाते हैं।
मेरा नाम रोंग है हेंग। रोंग हेंग अच्छे स्वभाव से हंसे और आगे बढ़ने से पहले हिचकिचाए, मैं आपको पहले के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ। मैंने आपके द्वारा कही गई हर बात को नोट कर लिया है, लेकिन हो सकता है कि आपके द्वारा बताई गई सभी जड़ी बूटियां न मिल पाए। मुझे नुस्खे को अपने मास्टर को सौंपना होगा। रोंग में अचानक परिवर्तन हेंग का व्यवहार पूरी तरह से अकारण नहीं था। अदिति ने पहले जो कहा था वह उसकी नसों और धमनियों में काफी सुधार कर सकता था और उसे अपनी वर्तमान स्थिर प्रगति को तोड़ने और शायद एक सफलता हासिल करने की अनुमति देता था। इससे उनका जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा और इसके लिए वे हमेशा आभारी रहेंगे। अदिति ने सिर हिलाया और एक पल के लिए चुप हो गई और बोली, अगर मेरे वरिष्ठ को आधे महीने के समय में हिडन क्लाउड पीक के द्वार पर आने का समय मिल सकता है तो दोपहर से एक घंटे पहले वहां मेरी प्रतीक्षा करें। मेरे पास देने के लिए कुछ है आप। अदिति को वह रोंग नहीं लगा हेंग पर उसका कुछ भी बकाया था, क्योंकि उसकी हरकतें केवल म्यू चेन का ध्यान आकर्षित करने के लिए थी और इसने अनजाने में उसे रोंग बना दिया था। हेंग का भी आभार। रोंग उन दोनों को चेतावनी देने के पीछे हेंग के दयालु इरादे उसे एक वास्तविक इनाम जीतने वाले थे। अदिति अपने साथ हुए गलत को कभी माफ नहीं करेगी, बल्कि उस पर की गई किसी भी दया का बदला भी लेगी। अगर उसे दूसरों से लाभ होता तो वह निश्चित रूप से गुनाह कर देगी। रोंग हेंग को उस बड़े भाग्य के बारे में पता नहीं था जिसे वह जल्द ही काटने वाला था, और यह नहीं जानता था कि अदिति उसे क्या देना चाहती है। उसने केवल सिर हिलाया और मार्ग का नेतृत्व करना जारी रखा। हिडन क्लाउड माउंटेन के द्वार पर वे उम्मीदवारों के दूसरे समूह से मिले। उनका चयन नहीं किया गया था और उन्हें पहाड़ छोड़ना था, लेकिन किंग युन कबीले के एक शिष्य ने उन्हें यहाँ ले लिया था। उनमें से लगभग 20 से 30 थे और जब उन्होंने अदिति और उसके समूह को देखा तो उनके चेहरों से पता चला कि वे अपने अप्रत्याशित भाग्य से प्रसन्न थे, लेकिन अभी भी अदिति के लिए एक गहरी नाराजगी थी। क्या वह हमारे प्रतिष्ठित वरिष्ठ साथी शिष्य नहीं है? इतना प्रतिष्ठित होने के कारण वह हमारे जितनी तेजी से चलने का जोखिम नहीं उठा सकता था। समूह में एक युवा ने अदिति और कियाओ चू का उपहास किया। चयन परीक्षा में अदिति को लेकर दो बुजुर्गों की लड़ाई हुई तो वे युवक ईर्ष्या से भर गए थे। जब उनका चयन नहीं हुआ तो उन्होंने सारी उम्मीद छोड़ दी थी और शिखर से निकलने ही वाले थे कि उनकी मुलाकात हिडन क्लाउड पीक के एक शिष्य से हुई। उन्होंने उनमें से कई दसियों का चयन किया और उन्हें बताया कि के कांग जू ने उन्हें हिडन क्लाउड पीक में भर्ती होने के लिए चुना था और वे अब से हिडन क्लाउड पीक के शिष्य बन जाएंगे। घटनाओं का क्या मोड़ है। वे अपनी निराशा से बाहर निकले और इस समाचार से प्रसन्न हुए। अब जब वे फिर से अदिति से मिले, जिसने अपने समूह में उनमें से हर एक की ईर्ष्या और ईर्ष्या को जीत लिया था, तो वे उसके लिए अपने तिरस्कार को रोक नहीं पाए। तो क्या हुआ अगर दो अलग अलग बुजुर्गों ने उसे उठा लिया हो? उन्हें वैसे ही हिडन क्लाउड पीक में भर्ती कराया गया था। उन्होंने सोचा था कि उसके पास क्या क्षमता है, लेकिन अब ऐसा लग रहा था कि वह उनमें से किसी के समान ही थी। किशोरों में एक विद्रोही प्रवृत्ति होने का खतरा था और वे मूल्यांकन के दौरान चुने जाने के लिए अदिति और कियाओचू को पहले ही नापसंद कर चुके थे। अब जबकि वे उन दोनों का सामना कर रहे हैं, उनके बारे में सब कुछ युवाओं के बड़े समूह को अप्रसन्न कर रहा है। अदिति ने ताने बाने और रोम पर ध्यान नहीं दिया। हेंग ने बस आ भरते हुए अदिति से कहा, मैं केवल तुम्हें इस बिंदु तक ही ले जा सकता हूँ।
यहाँ से हिडन क्लाउड पीक शिष्य आपका नेतृत्व करेगा। अपना ध्यान रखना। अदिति ने रोम पर सिर हिलाया हेंग और कियाओ चू के साथ उस समूह में शामिल होने के लिए चले गए, जो अभी भी अपनी आंखों में खंजर लिए दोनों को देख रहे थे, लेकिन अदिति और कियाओ चू पूरी तरह से अप्रभावित थे क्योंकि उन्होंने उनके बीच में कदम रखा। आपको अपने आप को वास्तव में महान समझना चाहिए। आपको लगता है कि आप हम सबसे बेहतर हैं? उनमें से एक थोड़ा बड़ा युवक अदिति के ठंडे और दूर के रवैये से चिढ़ गया और उसने अदिति पर अपने भारी शरीर का आरोप लगाया। अदिति के किसी भी हिस्से को छूने का प्रबंधन भी नहीं किया। इससे पहले कियाओ चू ने अचानक कदम रखा और उसके कंधे को पकड़ लिया, अपने दूसरे हाथ की पकड़ को पीछे की ओर पकड़ लिया और अपना पैर उठाया और जोर से लात मारी। एक जोर की आवाज आई और एक झटके में युवक का हाथ टूट गया और युवावस्था से एक कर्कश चीख फूट पड़ी। कियाओ चू के सामान्य आलसी रूप पर एक दुर्भावनापूर्ण अभिव्यक्ति सामने आई और उसने खतरनाक तरीके से अपनी आंखें सिकोड़ ली, उस पल को देखते हुए जैसे कि कियाओ चू के सामान्य ढुलमुल और लापरवाह रवैये से बिल्कुल अलग व्यक्ति। दूर रहो या मैं और बुरा करूंगा। टूटे हुए हाथ वाले युवक विलाप करना जारी रखते हैं और अन्य लोग पीला पड़ जाते हैं और कियाओ चू के क्रूर हमले में उनके पसीने छूट जाते हैं। किंग युन कबीले के शिष्य ने अनायास ही कियाओ चू पर नजर डाली और कुछ नहीं कहा। कियाओ चू की अभिव्यक्ति एक स्विच की तरह वापस बदल गई। जैसे ही वह वापस अदिति के पास खड़ा हुआ, उसकी दुर्भावनापूर्ण अभिव्यक्ति पहले बिना किसी निशान के गायब हो गई थी। फिर उन्होंने हंसते हुए कहा, मेरी मुट्ठियां इतनी सख्त हैं कि मैं किसी भी ऐसे व्यक्ति से लड़ सकूं जो हिडन क्लाउड पीक में आपको धमकाने की हिम्मत करता है। अदिति ने कियाओ चू के व्यवहार में त्वरित बदलाव को दिलचस्पी से देखा, लेकिन उसे इसमें कुछ भी गलत नहीं लगा। उसने नहीं सोचा था कि कियाओ चू का हमला क्रूर था। अगर वे किंग युन कबीले की बादल वाली चोटियों पर नहीं होते तो उसने कियाओ चू से कहा होता कि तुम्हें बुराई को जड़ से खत्म करने की जरूरत है और उन्हें वापस आने और तुम्हें परेशान करने के लिए जीवित नहीं रहने देना चाहिए। लेकिन चूंकि वे हिडन क्लाउड पीक पर जा रहे थे, वैसे भी वह युवा अधिक समय तक जीवित नहीं रहेगा। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि कियाओ चू ने उसे जीवित छोड़ा या नहीं। अगर तुमने खेलना समाप्त कर दिया है तो मेरे साथ आओ, हिडन क्लाउड पीक के शिष्य ने समूह को अधीरता से देखते हुए असहमति से बुदबुदाया। कियाओ चू के हमले ने उन युवाओं को भयभीत कर दिया था जिन्होंने उनके साथ तिरस्कार का व्यवहार किया था, और किसी ने भी उनके खिलाफ एक भी शब्द बोलने की हिम्मत नहीं की जब वे हिडन क्लाउड पीक के द्वार से चले। यू के बाद बारह चोटियों में हिडन क्लाउड पीक दूसरा सबसे बड़ा था और इसने एक बड़े सतह क्षेत्र का दावा किया। हिडन क्लाउड पीक में प्रवेश करने पर कोहरा हवा में भारी रूप से लटका हुआ था और घने जंगल दोनों तरफ कोहरे में डूबे हुए थे। कोहरे में झांकने पर रास्ते के दोनों किनारों पर जड़ी बूटियों की क्यारियां बिछी हुई दिखाई दे रही थी। बूटियों के रोपण और खेती में विशेषज्ञता के लिए हिडन क्लाउड पीक बाहरी लोगों के लिए अच्छी तरह से जाना जाता था। यह भी कहा गया था कि हिडन क्लाउड पीक के भीतर दुनिया की हर एक दुर्लभ जड़ी बूटी मिल सकती है। हिडन क्लाउड पीक में प्रवेश करने के बाद से ही युवा घबरा गए थे।
जब उन्होंने अपने चारों ओर अनेक प्रकार की जड़ी बूटियों के विस्तृत बिस्तर देखे तो वे विस्मय से भर गए। उन्होंने दुर्लभ जड़ी बूटियों के बारे में चारों ओर देखना शुरू कर दिया, जिनके बारे में उन्होंने सुना था। जोर से चिल्लाते हुए उन्होंने उन्हें पहचान लिया। प्रतीत होता है कि वे अपने व्यापक ज्ञान के छिपे हुए बादल चोटी के शिष्य को प्रभावित करने की पूरी कोशिश कर रहे थे। बचकानी और मूर्खता के अलावा अदिति को वध के रास्ते में इन मेमनों का वर्णन करने के लिए कोई अन्य शब्द नहीं मिला। हिडन क्लाउड पीक शिष्य उन्हें अपने रहने वाले क्वार्टर में ले गया। हिडन क्लाउड पीक दूसरी सबसे बड़ी चोटी के रूप में अपने नाम पर खरा उतरा। शिष्यों के रहने के क्वार्टर बेहद विशाल थे और कई शिष्यों का बिखराव विशाल प्रांगण में सिर झुकाए चल रहा था, जो कनिष्ठ साथी शिष्यों के नए बैच में कोई दिलचस्पी नहीं दिखा रहा था, जिसे हिडन क्लाउड पीक में स्वीकार किया गया था। हिडन क्लाउड पीक के शिष्यों के साथ अच्छा व्यवहार किया गया और प्रत्येक शिष्य को एक अलग कमरा सौंपा गया। खुद किंग यू के शिष्यों ने भी अपने रहने वाले क्वार्टर में इस तरह के विशेषाधिकार का आनंद नहीं लिया। किंग यून कबीले में बड़ों और विशेषाधिकार प्राप्त लोगों के अलावा विशेष रूप से स्वयं प्रभु द्वारा प्रदान किए गए एक कमरे को आमतौर पर दो या तीन शिष्यों द्वारा साझा किया जाता था। युवकों का समूह अपने अपने कमरों में चले जा रहा था और चुपचाप यह सोचकर कि उनका भाग्य वास्तव में बदल गया है, उस शानदार क्वार्टर पर हंस रहे थे जिसका वे आनंद लेने वाले थे। अदिति का कमरा कियाओ चू के बगल में था, जो क्वार्टर के उत्तरी छोर पर स्थित था। उनके कमरे एक तालाब के बगल में थे और इसे कृत्रिम पहाड़ों से सजाया गया था और यह बहुत ही सुंदर लग रहा था। कमरे में कुर्सी पर बैठी अदिति की नजर कमरे पर पड़ी। बिस्तर नए थे, हालांकि वे खराब गुणवत्ता के थे, वे कम से कम साफ थे। वह बहुत देर तक बैठी भी नहीं थी कि उसके चेहरे पर हल्की सी शिकन आ गई। खून की एक हल्की परिचित गंध उसकी नाक के नीचे घूम रही थी। गंध बहुत फीकी थी, लगभग इतनी फीकी कि ध्यान ही न दिया जा सके। यदि उसकी गंध की असामान्य रूप से तीव्र भावना नहीं होती तो वह इस पर बिल्कुल ध्यान नहीं देती। घृणित गंध के बाद अदिति बिस्तर के बगल वाली टेबल के सामने आकर खड़ी हो गई। मेज के एक कोने पर पेंट नया था, उसका रंग बाकी की तुलना में थोड़ा चमकीला था। अदिति ने अपने कपड़े के थैले से एक छोटा खंजर निकाला और उस कोने से पेंट को खुरच कर निकाल दिया। नारंगी रंग थोड़ा थोड़ा करके उखड़ गया और मूल लकड़ी प्रकट हो गई। उसे करीब से देखने पर लकड़ी के भीतर ही वह खून की गहरे रंग की छाया से सना हुआ था। खून का धब्बा हाल ही का लग रहा था जब खून मेज पर टपक गया था और लकड़ी में रिस गया था, जिससे यह लाल रंग का गहरा रंग हो गया था और इसे धोना असंभव था। यह दिलचस्प है। अदिति वापस कुर्सी पर बैठ गई और लापरवाही से ढके खून के धब्बे को घूरने लगी और उसकी ठंडी आंखें चमक उठीं। द हिडन क्लाउड पीक उतना ही खतरनाक था जितना उसने सुना था। इस कमरे के पिछले निवासी बहुत पहले नहीं मरे थे या खून की गंध पूरी तरह से गायब हो गई होती। के कांगजू ने हर महीने की पंद्रहवीं तारीख को बड़ी संख्या में शिष्यों को स्वीकार किया, लेकिन उसने पहले गुप्त रूप से देखा था कि शिष्यों के रहने वाले क्वार्टरों में जोड़े जाने पर उनमें से दो सौ से कम थे। के के अनुसार कांगजू की हर महीने तीस शिष्यों की स्वीकृति संख्या में जोड़ा नहीं गया, तब भी नहीं जब आप इसे दस से गुणा करते हैं।
कैसे देखते हुए कांग इस बार जू के शिष्यों को स्वीकार करने के तरीके, उसने उसे और कियाओ चू को खुले तौर पर स्वीकार कर लिया था, लेकिन उसने गुप्त रूप से अपने शिष्यों को मूल्यांकन के बाद लगभग तीस अन्य अस्वीकृत उम्मीदवारों को इकट्ठा करने और उन्हें हिडन क्लाउड पीक पर वापस लाने के लिए भी कहा था। यदि के कांग जू ने यह सब उसी तरह किया था, जबकि दूसरों को हिडन क्लाउड पीक के बारे में कुछ भी संदिग्ध नहीं दिखाई देगा। आखिरकार, जैसा कि बाहर के कई लोग देख सकते हैं, हिडन क्लाउड पीक में उतने शिष्य नहीं थे। उनके अस्तित्व के सभी निशान मिट गए थे, वे अपने धोखे में थे। अदिति उठी और चीनी मिट्टी की एक सीलबंद बोतल निकाली। उसने बिखरे हुए पेंट को एक साथ एक छोटे से ढेर में ढेर कर दिया और उस पर बोतल से थोड़ा सा तरल डाला। सूखा पेंट धीरे धीरे घुल गया और अदिति ने बोतल के नीचे से धीरे से पेंट को फैलाया और उस कोने को फिर से रंग दिया जिसे उसने पेंट से खुरच दिया था। एक पल में यह पहले जैसा दिखने के लिए बहाल हो गया। मालकिन, यह यहाँ बुरा लगता है। अदिति के शरीर से निकलकर एक गेंद बन गई और फुर्तीली छोटी काली बिल्ली में समा गई। वह नरम बिस्तर पर कूद गया और अपनी रोएदार पूंछ को जोर से हिलाया। ऐसा लग रहा था जैसे वह हवा में मौजूद दुर्गंध को दूर करने की कोशिश कर रहा हो। यह सिर्फ मौत की भारी गंध है, अदिति ने खारिज करते हुए कहा, एक ऐसी गंध जिससे वह बेहद परिचित थी। सतह के नीचे सड़ते पिंडों से छिन्न भिन्न होकर यहाँ धीरे धीरे मृत्यु की गंध खिल उठी। द हिडन क्लाउड पीक सतह पर एक ऊंचा और पूजनीय स्थान लगता था, लेकिन नीचे छिपा हुआ था, रहस्यमय मौतें थी, अनदेखी, अज्ञात। वह भयानक राक्षस अच्छा नहीं रहा होगा। छोटी काली बिल्ली ने के को देखा था कामजू स्पष्ट रूप से जब यह अदिति के शरीर के भीतर छिपा था और वह बिल्कुल भयानक लग रहा था। अदिति चुप थी और चुपचाप कुर्सी पर बैठ गई। वे अभी हिडन क्लाउड पीक पर आए थे और उन्हें शिष्य द्वारा सीधे रहने वाले क्वार्टर में ले जाया गया। किसी और ने उन पर ध्यान नहीं दिया और समूह में उत्साहित युवा दोपहर भर आंगन में जमा रहे। उन्होंने बिना किसी निर्देश के भटकने या भटकने की हिम्मत नहीं की क्योंकि उन्होंने उन्हें दिए गए इस अवसर को बहुत संजोया। जब रात हुई तो हिडन क्लाउड पीक के कई शिष्य क्वार्टर में लौट रहे थे। नवागंतुकों को भूख लग गई थी और वे देखते थे कि उनके वरिष्ठ साथी उन्हें पास कर रहे हैं। उनमें से एक ने साहस जुटाया और भोजन मांगने के लिए वरिष्ठों के पास पहुंचा, लेकिन ठंडे घूरते हुए उन्हें रेंगते हुए वापस भेज दिया गया। केवल जब रात पूरी तरह से गिर गई थी और युवकों को बहुत भूख लगी थी तो वह शिष्य जो उन्हें दिन में पहले क्वार्टर में ले गया था धीरे धीरे घूमने लगा और सभी नए रंगरूटों को इकट्ठा होने के लिए चिल्लाया। अदिति और कियाओचू ने अपने कमरे से बाहर कदम रखा और एक दूसरे पर नजर डाली और उन्होंने एक दूसरे पर भूख का कोई निशान नहीं देखा। वरिष्ठ, यह है। पहले से ही इतनी रात हो गई है, हम कब खा सकते हैं? भूखे युवकों ने पेट पकड़कर शिष्य की ओर देखा। शिष्य ने उन पर एक नजर डाली और दुर्भावना से उत्तर दिया, क्या आप खाना चाहते हैं? युवाओं ने उत्सुकता से सिर हिलाया। शिष्य ने हाथ उठाकर बाहर की ओर इशारा किया और कहा, देखो, बाहर सौ बड़े बड़े कलश पड़े हैं।
पूर्व में पांच मील की दूरी पर एक पहाड़ी झरना है। तुम लोगों में से प्रत्येक को तीन बड़े कलशों को जल से भरना होगा। यदि आप इसे पूरा नहीं करते हैं तो आज रात के खाने या कल के नाश्ते के बारे में भी न सोचें। क्या युवक पूरी तरह सहम गए। आज जब वे भीतर आए थे तब उन्होंने विशाल कलश देखे थे। वे अपने हाथों को फैलाए हुए किसी भी कलश से चौड़े और जितने लंबे थे उतने ही बड़े थे। पांच मील की दूरी बहुत अधिक नहीं थी, लेकिन एक चक्कर लगाने से दस मील हो जाते थे। वे पूरे दिन भूखे रहे और उनके पास पानी की एक बूंद भी नहीं थी और रात इतनी हो चुकी थी कि उनमें पहाड़ों से होकर पानी ले जाने की ताकत नहीं थी। इतने बड़े कलश भरने के लिए और उसमें तीन भरने के लिए उनके लिए दसियों और दसियों फेरों की आवश्यकता होगी। उबड़खाबड़ पहाड़ी रास्तों ने इसे आसान नहीं बनाया, लेकिन अगर रास्ता सपाट और समतल भी होता तो भी उनमें से कोई भी इसे पूरा नहीं कर पाता। तो यह क्या है? तुम लोग शिकायत कर रहे हो? आपको बता दें, उन कलशों के पानी का इस्तेमाल कल जड़ी बूटियों के बिस्तरों को सींचने के लिए किया जाएगा। अगर तुम ऐसा नहीं कर सकते तो जल्दी से यहाँ से निकल जाओ। हिडन क्लाउड पीक का इस तरह की बेकार की फुसफुसाहट के लिए कोई फायदा नहीं है, शिष्य ने उपहास किया और उन्हें एक अच्छी जुबान दी। जब उन्हें पता चला कि उनका दुःस्वप्न वास्तव में अभी शुरू हुआ है तो वे सभी डर के मारे एक साथ हो गए। कल्पना का एक सपना जो अचानक सीधे उनके हाथों में आ गया, वास्तव में एक दुःस्वप्न था जो उनके पूरे जीवन का दावा कर सकता था। उन्होंने हिडन क्लाउड पीक में अंततः स्वीकार किए जाने के इस दुर्लभ अवसर को छोड़ने से इनकार कर दिया और खुद को लटकाने के लिए प्रेरित किया। यहाँ तक कि जब दिया गया कार्य असंभव था, तब भी वे खुद को ऊपर खींचकर उसे पूरा करने के लिए चले गए। अपने थके हुए शरीरों को घसीटते हुए युवक बाहर गए और बाल्टियां उठाईं और झरने से पानी निकालने के लिए अपने रास्ते पर चले गए। दो आलसी शरीर समूह के पीछे पीछे चल रहे थे और दूसरों को पानी लाने के लिए लड़खड़ाते हुए अपने मनहूस शरीरों को घसीटते हुए देख रहे थे। भूखा? बाकी सभी के चले जाने के बाद कियाओचू ने पूछा और वे दोनों क्वार्टर के बाहर अकेले थे। अदिति ने सिर हिलाया। उसकी भूख हमेशा छोटी थी और भोजन की इच्छा में बहुत रुचि नहीं रखती थी, केवल यह सुनिश्चित करती थी कि वह रोजाना पर्याप्त पोषण और कार्बोहाइड्रेट का सेवन करे और इससे ज्यादा कुछ नहीं। वह जो अमृत अपने साथ लाई थी वह उसे पर्याप्त रूप से प्रदान करता था और उसे कोई भूख नहीं लगती थी। लो, इसे अपने पास रखो। आपको इन्हें आज नहीं खाना है, बस इन्हें फिर कभी खाने के लिए रख दें। यह पीड़ा अभी कुछ और समय तक जारी रहनी चाहिए। कियाओ चू ने अपने बैग से सूखे मांस का एक पैकेट निकाला और अदिति के हाथों में भर दिया। अदिति ने एक भौं उठाई और कियाओ चू की तरफ देखा। इस दौरान वह अंतहीन बकबक करता रहा था, लेकिन कई बार उसकी हरकतों ने उसके द्वारा पेश किए गए नासमझ व्यक्तित्व के विपरीत संकेत प्रकट किए थे। कियाओ चू का प्रारंभिक उद्देश्य हिडन क्लाउड पीक में भर्ती होना था और उसके बाद के कार्यों ने उसे यहाँ की आंतरिक कार्यप्रणाली से परिचित होने के लिए दिखाया था।
सूखा मांस छोटा और अगोचर था, वे राशन के रूप में सबसे आदर्श थे। लोगों ने शायद ही कभी खुद पर कुछ रखा हो, लेकिन अच्छी तरह से यात्रा करने वालों के लिए, और ऐसा लगता है कि कियाओ चू ने अप्रत्याशित परिस्थितियों के लिए अच्छी तरह से तैयार किया था। कियाओ चू ने शुरू से ही संकेत दिया था कि वह हिडन क्लाउड पीक में उसकी रक्षा करेगा, इसलिए ऐसा लगा कि वह यहाँ होने वाली चीजों के बारे में कुछ चीजें जानता है। आज रात की अपेक्षित पीड़ा के विरुद्ध सूखा मांस भी पहले से तैयार किया गया था। किंग यून कबीले के साथ यहाँ कियाओ चू का उद्देश्य क्या था? कियाओ चू ने देखा कि अदिति ने सूखे मांस को स्वीकार नहीं किया और उसने इसे वापस अपने बैग में भर लिया। अगर तुम्हें भूख लगे तो मुझे बताना, मेरे पास पर्याप्त से अधिक है। जल लेकर न चलो, कार्य असंभव है पूरा। तुम यहाँ क्यों नहीं घूमते? अगर आप अब वापस जाते हैं तो आपको केवल वरिष्ठों द्वारा डांटा जाएगा। कियाओ चू भी स्पष्ट रूप से हिडन क्लाउड पीक का मजदूर नहीं बनने जा रहा था। आप कहाँ जा रहे हैं? अदिति ने अचानक पूछा। कियाओ चू हिचकिचाया और सोचा कि अदिति अकेले क्या करने जा रही है। आप चाहते हैं कि मैं यहाँ से बाहर रहूं? आपके बारे में क्या? अदिति ने स्वयं का उल्लेख न करते हुए अनुपस्थिति की ओर इशारा किया। कियाओ चू ने हताशा में अपना माथा पीट लिया और कहा, मैं स्पष्ट था, है ना? भाई हुआ ने मुझे इसके लिए हमेशा डांटा था। उसने यह सुनिश्चित करने के लिए चारों ओर देखा कि आसपास कोई नहीं है। इससे पहले उसने धीमी आवाज में कहा, मैं किसी को खोजने जा रहा हूँ। हिडन क्लाउड पीक बेहद खतरनाक है, इसलिए यहाँ से ज्यादा दूर न भटकें। जब मैं उस व्यक्ति से बात कर लूंगा तब मैं तुम्हारे लिए यहाँ वापस आऊंगा। कियाओ चू की नजर में अदिति खूबसूरत छोटी काया और दुबले अंग हिडन क्लाउड पीक के भीतर रहना बहुत खतरनाक होगा। उसने सोचा कि अगर वह अदिति पर नजर रखने के लिए आसपास नहीं होगा तो अन्य युवक उसका शिकार कर सकते हैं और उसे अपने साथ ले जा सकते हैं। मैं आपके साथ जाऊंगा, अदिति ने कियाओ चू से कहा। कियाओ चू अवाक रह गया। आप मेरे साथ आना चाहते हैं? अदिति ने सिर हिलाया। कियाओ चू हिडन क्लाउड पीक से ज्यादा परिचित थी। कोई फर्क नहीं पड़ता कि कियाओ चू कौन था, वह स्पष्ट रूप से किंग यून कबीले के अनुकूल नहीं था। यदि उनके उद्देश्य में कोई टकराव नहीं था तो वह कियाओ चू के माध्यम से खुद को थोड़ा परिचित कराने को तैयार थी। कियाओ चू परेशान दिख रहा था। उसने अदिति को देखा और कहने से पहले कुछ देर रुका, ठीक है, लेकिन तुम्हें मुझसे वादा करना चाहिए। कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम क्या देखते हो, तुम्हें एक भी शोर नहीं करना चाहिए। अदिति को साथ लाना बेहतर हो सकता है। उसे यहाँ शेर की मांद में अकेला छोड़कर कियाओ चू के साथ भी उतना आराम से नहीं बैठा। यह स्पष्ट था कियाओ चू को अदिति के बारे में गलत धारणा थी। उन्होंने अदिति को एक रक्षाहीन युवा के रूप में देखा। अदिति की पिछली क्षमताओं को जहर के साथ भूलकर उसने अभी हाल ही में अपनी आंखों से देखा था।